गर्मी का मोसम है और इस मोसम में अंगूर फल जो है मार्केट में बहुत ज़्यादा आता है बहुत ज़्यादा दिखाई देता है जहां कहीं भी देखेंगे अंगूर के डिहर देखने को मिल जाएंगे और हम लोग लाते भी हैं और खाते भी हैं लेकिन इससे होने वाले अं केल्शियम और फ्लेवोनाइड की अच्छी खासी मात्रा होती है जो हमारे शरीर स्वास्ते के लिए पहुत ही जरूरी है अंगूर में मौझूद एंटिवाइरल गुंड पोलियो वाइरस जैसी समश्यां से लड़ने में हमारी मदद करता है अंगूर सेवन टीबी कैंसर और शूगर जैसी खतरनाक बिमारियों से हमें बचाता है ताजा अंगूर या अंगूर का जूस या नीमित सेवन करने से माइग्रेन के दद से हमें राहत मिलती है अंगूर का जूस अस्थमा से पिडित लोगों के लिए काफी फायदे मंद है अंगूर में मैगनेज और आईर अगर हम इसका नेमित रुप से सेवन करें तो अंगूर में एंटि आक्सिडेंट, एंटि वाइरल, एंटि बैक्टिरियल गुन पाये जाते हैं ये सामान्य सर्थी जुखाम फ्लू बुखार से हमें बचाते हैं अंगूर के जूस या अंगूर के सेवन से हाई बलड प्रेसर नियंदरित रहता है इसमें फाइबर की भी परपूर मात्रा होती है तो पेट भी साफ रहता है और आंटें भी मजबूत इसके सेवन से हमारे तवच्चा की जो जूरियां है वो जहली नहीं आती तवच्चा स्वस्थ रहती है, साफ सुत्री रहती है इससे जूरियां, जाईयां और किल मासे से निजात भी मिलती है अंगूर के सेवन से हमारा हार्ट भी स्वस्थ रहता है और किड्नी भी और रोग प्रतिरोग धक्षमता जो है इम्मुनिटी सिस्टम जो है वो भी मजबूत रहता है तो अंगूर का सेवन हमारे लिए बहुत ही फायदे मन रहता है गर्मी के मौसम में रोज अंगूर का सेवन करना चाहिए और अंगिनत फायदे लेने चाहिए लेकिन जब भी आप अंगूर खाएं चाजा खाएं खाने से पहले नमक मिले पानी में या मीठा सोड़ा डालकर थोड़ा पानी में 15 मिनट के लिए अंगूर जो है पानी में डुबो कर रख दें और फिर थोड़ा सा मतल कर इन्हें साफ पानी से दोल लें ऐसा करने से जो अंगूर के ऊपर कैमिकल या धूर मिटी होगी वो साफ हो जाएगे और अंगूर खाने में हेल्दी रहेंगे तो आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर जरूर करें नमशकार